Hey everyone, welcome to Sandy Talks Canada. I hope आप सब ठीक होंगे। मैं अगेन आपके सामने हूँ एक नई वीडियो लेके जिसमें हम बात करने वाले हैं एक गुड न्यूज़ के बारे में। अगर आप कनाडा में वर्क परमिट के लिए अप्लाई कर रहे थे और LMIA नहीं मिल रही थी, जॉब अप्लाई कर कर के थक चुके थे, कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था LMIA वगैरह का, क्योंकि वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है, एम्प्लॉयर को पहले LMIA अप्रूव करानी पड़ती है, फिर कहीं जाके आप अप्लाई करते हैं, अप्रूव्ड LMIA पे आपको ऑफर लेटर आता है। इस चीज़ के लिए एक सॉल्यूशन और एक नया work permit program Canada की गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, जिसके बारे में हम बात करेंगे, जिसमें आपको LMIA की ज़रूरत नहीं है। ये एक पायलट प्रोग्राम है। पायलट का मतलब यही होता है कि वो लिमिटेड टाइम के लिए होता है, तो ये कुछ लिमिटेड समय तक के लिए है। उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, और सिर्फ आउटसाइड कनाडा ही नहीं, अगर आप ऑलरेडी इनसाइड कनाडा हैं और आपका वर्क परमिट एक्सपायर होने वाला था, पीआर नहीं आई है, वर्क परमिट एक्सटेंशन की सोच रहे हैं, तो आप इस प्रोग्राम को यूज कर सकते हैं। वर्क परमिट एक्सटेंशन आपको मिल सकती है और पीआर भी आप अपनी अप्लाई कर सकते हैं once you get the work permit, क्योंकि उसके आपको पॉइंट्स वगैरह मिल जाते हैं। तो इसी स्ट्रीम के बारे में बात करेंगे। स्ट्रीम का नाम है इनोवेशन स्ट्रीम पायलट। चलो जी, without any further ado let's start the video. Important अगर चीजों की बात करें, अगर मैं आपको एक क्रिस्प एक्सप्लेनेशन दूं what it is exactly is, जो हाई स्किल्ड ऑक्यूपेशंस होती हैं कनाडा में, हाई स्किल्ड ऑक्यूपेशन होती हैं नॉक बी तक, जीरो ए और बी, या फिर जो अभी नया टीयर स्ट्रक्चर है उसमें हम बोल देते हैं जीरो वन टू थ्री, ये हाई स्किल्ड में मानी जाती हैं। अगर आपका नॉक कोड इन स्किल में पड़ता है जीरो वन टू थ्री में, अगर आप इससे बिलोंग करते हैं तो आप ये जो कंपनीज हैं जिसके बारे में अभी मैं बताऊंगी, जो इस प्रोजेक्ट का हिस्सा है, इसमें आप अगर अप्लाई करते हैं, आपको जॉब मिलती है, तो ये जो एम्प्लॉयर्स हैं, ये लिस्ट ऑफ एम्प्लॉयर्स है, they are exempt from LMIA। तो आपको LMIA अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। विदाउट LMIA भी आपका जो ऑफर लेटर है वो वर्क परमिट एप्लीकेशन के लिए सफिशिएंट होगा, जो जॉब ऑफर लेटर है। इससे दो चीजें हुई हैं। एक तो ये फायदा हुआ एम्प्लॉयर को कि अलग से कोई LMIA के अप्रूवल के जो प्रोसेस होते हैं, कॉम्प्लेक्स होते हैं, रन करने की जरूरत नहीं है। दूसरा आपके लिए फायदा है कि अगर आपके पास स्किल है, इसीलिए हाई स्किल्ड मैं दोबारा से बोल रही हूँ, उन लोगों के लिए जो ये चीजें सेटिस्फाई करते हैं एम्प्लॉयर की और वो मीट करते हैं रिक्वायरमेंट्स, देन बोथ एंड्स पे दोनों को फायदा है कि LMIA का झंझट ही नहीं है, ऑफर लेटर मिला, जॉब मिली और यहाँ पे वर्क परमिट। दूसरा जो आपको फायदा है वर्क परमिट लेने के बाद, एक तो इसमें प्रोसेसिंग टाइम बहुत फास्ट है, विद इन टू थ्री वीक्स इसका, ये भी ग्लोबल स्किल स्ट्रैटेजी के अंदर ही आता है। मैंने जीएसएस पे अलग से एक वीडियो बनाई हुई है, उसमें दो वीक्स में वर्क परमिट आ जाता है, तो ये उसी का हिस्सा है। और तीसरा जो बेनिफिट है इसमें, जो सबसे बड़ा बेनिफिट मैं बोलूंगी उन लोगों के लिए जो मैरिड है, जिनको ये होता है कि हम तो चले गए यार, हमारे पार्टनर का क्या होगा।
इसमें आपके जो स्पाउस हैं उनको भी ओपन वर्क परमिट मिले। So under this innovation stream pilot इसमें आपको एम्प्लॉयर स्पेसिफिक वर्क परमिट चाहिए। मैं आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले कर दूंगी। उस वर्क परमिट में आपको LMIA की जरूरत नहीं है, जो कि एक ग्लोबल हाइपर ग्रोथ प्रोजेक्ट का हिस्सा है। मतलब ये जो स्ट्रीम पायलट इन्होंने क्रिएट की है ग्लोबल हाइपर ग्रोथ प्रोजेक्ट का हिस्सा है। इसके बारे में अगर आपको और पता करना है कि ये जीएचपी प्रोजेक्ट है क्या, इसका मैं स्क्रीन पे डिस्प्ले कर देती हूँ, लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, इसको आप जाके पढ़ सकते हैं। Now let's talk about the list of companies. अगर आप इनसाइड कनाडा हैं तो भी आप एलिजिबल हैं और आउटसाइड कनाडा तो आप है ही। सो ये मैं क्लियर कर देती हूँ, अगर आप एक्सटेंशन के लिए सोच रहे हैं तो इन कंपनीज में आप जरूर चेक करना, कोई LMIA की जरूरत नहीं है। सबसे पहले आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, मैं अपने फोन पे आपको बता रही हूँ, एडीए सपोर्ट इनकॉर्पोरेशन ये कंपनी है, लाया केयर करके कंपनी है, सेल कार्टा, क्लैरियस मोबाइल हेल्थ, क्लियो, डीपीजी कंपनी है, एक फार्मास्यूटिकल कंपनी अगर आप फार्मेसी फील्ड से हैं, लाइट स्पीड कॉमर्स और वाइव क्रॉप प्रोटेक्शन, ये कंपनीज हैं। इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं वो आप इस लिंक के थ्रू जाके चेक कर सकते हैं। इनके एम्प्लॉयमेंट सेक्शन में जाइए और वहाँ पे अप्लाई कीजिए जॉब। और प्लीज़ मेक श्योर कि आप फॉलो अप ज़रूर लें। यहाँ पे लोग गड़बड़ करते हैं कि रेज्यूमे ठीक से बनाया नहीं है, कवर लेटर ठीक से बनाया नहीं है, जैसा है रेज्यूमे वैसे ही अप्लाई कर दिया एंड होप करते हैं कि हमें रिस्पॉन्स आ जाए। और ये बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, अच्छा खासा एफर्ट लगाना चाहिए रेज्यूमे पे भी, क्योंकि आपके पास यही ऑप्शन है। अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो प्लीज़ अपनी पूरी रिसर्च करके एक अच्छा सा रेज्यूमे बनाना। मैंने इस पर वीडियो भी बनाई हुई है कि रेज्यूमे कैसा होना चाहिए। मैंने खुद कोविड के टाइम पे दो दो तीन तीन कंपनी स्विच की हैं जब लोगों को फायर किया जा रहा था। तो ऑब्वियसली अगर रेज्यूमे सही है, स्किल्स हैं, तो आप उस टाइम को भी पार कर सकते हैं जो काफ़ी मुश्किल था पिछले कुछ टाइम में टेक कंपनीज में। सो रेज्यूमे और कवर लेटर पे ज़रूर ध्यान देना। और उसके अलावा जब आप इनमें अप्लाई करेंगे तो फॉलो अप ज़रूर लेना। ये भी मैं फीडबैक आपको इसी टाइम पे इसलिए दे रही हूँ क्योंकि बाद में मैंने कई बार देखा है कमेंट्स में लोग कहते हैं कि हमने अप्लाई किया था Sandy कुछ आया नहीं। अगर रेज्यूमे सही नहीं बनाया, स्किल आपके पास है नहीं और आपने फॉलो अप नहीं लिया, कवर लेटर पे टाइम स्पेंड नहीं किया, तो बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि it's not just you who are applying, इतनी ज़्यादा एप्लीकेशंस आती हैं एक एक दो दो दिन में स्ट्रीम्स पूरी पॉज हो जाती है, बंद हो जाती हैं, क्योंकि इतनी एप्लीकेशंस उनके पास आ जाती हैं। सो इस वजह से आपका कंपटीशन बढ़ जाता है और आपको फिर कंपटीशन में बेस्ट होना चाहिए अगर आप चाहते हैं कि आपको कॉल आए रेज्यूमे के लिए या इंटरव्यू के लिए, राइट। सो वो थोड़ी सी रिसर्च करना। और फॉलोअप से मेरा मतलब है कि जब आप अप्लाई कर रहे हैं तो उस जो भी आपके पास कॉन्टैक्ट पर्सन मिला है, आप ढूंढने की कोशिश करो इन वेबसाइट्स पे जाके जब आप अप्लाई कर रहे हैं, एचआर की ईमेल क्या है, फोन नंबर क्या है, जब आपने अप्लाई किया कौन सी टीम में आपने अप्लाई किया है, तो कुछ टाइम बाद फॉलो अप ईमेल भी भेजो उनको और पूछो कि आपके रेज्यूमे पे क्या रिस्पॉन्स है, ईदर पॉजिटिव और नेगेटिव, क्योंकि एटलीस्ट आपको कुछ सीखने को मिलेगा। अगर सिलेक्ट नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ, तो आप अगली अगली टाइम के लिए आप अपना चेंज कर सकते हैं रेज्यूमे, स्ट्रैटेजी चेंज कर सकते हैं। पॉजिटिव हुआ तो फिर अच्छी बात है ही, राइट। सो ये मैं अभी आपको टाइमली इसलिए बता रही हूँ क्योंकि फायदा तब होगा अगर आपको कॉल आए, अगर आपने अप्लाई कर दिया कॉल नहीं आया तो कोई फायदा नहीं होगा। So anyways let's लेट्स इमेजिन कि आपने ये जो फीडबैक है, मेरा वाला फीडबैक ये फॉलो किया और आपने अप्लाई किया और आपको कॉल आ गई, कॉल आ गई, जॉब ऑफर लेटर मिल गया, उसके बाद आप अपना वर्क परमिट अप्लाई कर सकते हैं। जीएसएस स्ट्रीम के अंडर आपको ये जल्दी प्रोसेसिंग हो जाएगी, आपको वर्क परमिट मिलेगा, आपके स्पाउस को भी वर्क परमिट मिलेगा। कनाडा में काम करने के आपको पॉइंट्स भी मिलते हैं, राइट। सो, आपको जैसे कि कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास है, उसमें आपका एक साल का कनाडा में एक्सपीरियंस हो जाता है, तो आप अपनी पीआर भी लगा सकते हो उस स्ट्रीम के through. Last but not the least, क्योंकि कनाडा में बहुत ज़्यादा फ्रॉड हो रहे हैं, तो फ्रॉड को रोकने के लिए इमिग्रेशन ऑफिसर को भी ये सेटिस्फाई आपको करना है कि आपके पास वो स्किल्स हैं। सिर्फ इतना ही नहीं कि आपके पास जॉब ऑफर लेटर आ गया आपके स्किल्स के हिसाब से, क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा झोल झाल करते हैं अपने स्किल्स में भी, रेज्यूमे में जो लिखा होता है वो मैच नहीं करता जॉब ऑफर के साथ, क्योंकि जॉब कहीं और मिल गई है, स्किल्स किसी और चीज़ के हैं, तो इमिग्रेशन ऑफिसर अगर सेटिस्फाइड नहीं है तो इस चीज़ में रिजेक्शन भी हो सकता है। सो बेसिकली जो आपके स्किल्स हैं उसके हिसाब से आपकी जॉब होनी चाहिए और इस चीज़ के लिए इमिग्रेशन ऑफिसर को आपको सेटिस्फाई भी करना है ऑफकोर्स। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ मैं इसलिए हाईलाइट कर रही हूँ क्योंकि अभी बहुत बड़ा तगड़ा फ्रॉड हुआ है नोवा स्कॉशिया में, और ये फ्रॉड से वैसे बहुत बार हो चुके हैं, लेकिन अब पूरा हाईलाइट हो गया है। यहाँ पे जो स्टूडेंट्स वगैरह हैं वो नोवा स्कॉशिया में बहुत ज़्यादा मूव करते थे और वहाँ से पीआर लगाते थे, और वहाँ पे फेक पेरोल एक कंसल्टेंट था जो रन करता था। फेक पेरोल मतलब कि ठीक है हम आपकी फाइल लगा देंगे नोवा स्कॉशिया के फूड रेस्टोरेंट्स और इसके थ्रू जो रेस्टोरेंट सेक्टर है या फूड सेक्टर है उसके थ्रू, और आप तीस हज़ार डॉलर दे दो, पैंतीस हज़ार डॉलर दे दो, बच्चे दे देते थे, फेक पेरोल रन होता था। अभी क्या किया है, इतना ज़्यादा हाईलाइट हो गया हो गया ये इशू, एम्प्लॉयर जो था वो वो तो पकड़ा ही गया, कंसल्टेंट तो पकड़ा ही गया जो फेक पेरोल रन कर रहे थे। साथ में अभी novascotia pnp ने वो टेम्पररीली पॉज ही कर दी है, मतलब रेस्टोरेंट और फूड सेक्टर में दे हैव स्टॉप्ड इमिग्रेशन जो स्ट्रीम है पूरी, मतलब इतना ज़्यादा हाईलाइट हो गया हमारी तरफ से ये चीज़ें, बाकियों के लिए भी प्रॉब्लम हो गई जो जेन्युइन थे। अभी उन्होंने रीज़न तो यही बताया कि हमारे पास इनफ कैंडिडेट्स हैं, हम उनकी फाइल प्रोसेस कर रहे हैं। जब इनकी फाइल प्रोसेस हो गई तब उसके बाद में वो बताएंगे कि इसको परमानेंटली स्टॉप करेंगे या फिर स्टार्ट करेंगे दोबारा से, वो हमें नहीं पता। लेकिन मेन ये चीज़ है कि इस चीज़ में आप ये कह के नहीं छूट सकते कि हमें नहीं पता था हमारे कंसल्टेंट ने फेक पेरोल रन कर दिया। कनाडा की गवर्नमेंट कहती है कि अगर आप इस चीज़ में किसी भी तरीके से पार्टिसिपेट करते हो then you are equally responsible, आप नहीं निकल सकते ऐसे बोल के कि कंसल्टेंट ने क्या किया हमें नहीं पता। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपना प्रोसेस या तो खुद से करो या फिर एक लाइसेंस्ड ट्रस्टेबल कंसल्टेंट के पास जाके अपना काम करो और कोई फ्रॉड ना करो भाई, क्योंकि यहाँ पे आपकी पीआर भी कैंसिल हो सकती है, हुई भी है। जिन्होंने novascotia pnp में फाइल लगाई थी उनको लेटर्स आ रहे हैं अभी कि आपकी पीआर में आपने फ्रॉड किया है, बैन तो लगेगा ही लगेगा उनके पास, वो डिपोर्ट भी हो सकते हैं। और जिनकी फाइल ऑलरेडी पीआर हो भी गई थी उनको भी लेटर्स आ रहे हैं।
पीआर तो क्या आपकी सिटीजनशिप भी कैंसिल हो सकती है अगर आपने किसी भी तरह का फ्रॉड किया है। सो इन चीज़ों से दूर रहना। एनीवेज ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बतानी थी। पहले वाली तो न्यू प्रोग्राम जो इन्होंने स्टार्ट किया है इनोवेशन स्ट्रीम पायलट, वो बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है। सो मेक श्योर जल्दी से जल्दी आप ये सारी की सारी कंपनीज चेक कर लें, इनकी वेबसाइट चेक कर लें और देखें कि आप कौन कौन सी स्ट्रीम में एलिजिबल हो, आपकी जो नॉक कोड है वो कौन सी है। अच्छा सा रेजमे बनाएं, कवर लेटर बनाएं, अप्लाई करें। आई होप आपको भी पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा। लाइक माय अदर वीडियो जिसमें मैंने प्रियंका और रमन के साथ वीडियो की है, वो भी यहाँ पे वर्क परमिट में आए हैं दोनों लोग विदाउट LMIA। सो अगर वो कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हो। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी ज़रूर चेक करना। आई होप दिस हेल्प्स, ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आप मुझे Instagram, फेसबुक, टिकटॉक पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैं ये जो कंटेंट है जल्दी पोस्ट कर देती हूँ। मेरी आईडी है Sandy Talks Canada और आप मेरे साथ कॉल भी बुक कर सकते हैं अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है related to study abroad, career और life in Canada. That's it for today guys, thank you so much for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में, till then take care, bye bye.